Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश में एनएचएम के अंडर हो रही भर्तियों के ऊपर बात करने वाले हैं, जिनके रिजल्ट जो हैं वो फ़िलहाल के लिए पेंडिंग है। तो काफ़ी ज़्यादा आप अपडेट उनके रिलेटेड मांगते रहते हो। सीएचओ की आपने पहली लिस्ट देख ली होगी, अगर आपने उसको एनएचएम की वेबसाइट से डाउनलोड करा होगा तो वहाँ पे आपने फाइल नेम देखा होगा, applicants who have bridge course या इंटीग्रेटेड कोर्स। लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनकी कंप्लेंट्स आ रही हैं कि हमारे पास भी कोर्स का सर्टिफिकेट था, उसके बावजूद हमें इस लिस्ट में क्यों इंक्लूड नहीं करा गया। उसके बाद उन्होंने कंप्लेंट वगैरह डाली होगी एनएचएम शिमला कॉल करके, तो उनसे जो है वो फिर कोर्स मांगा गया, मेल के थ्रू उनको सेंड करना था। लेकिन मतलब ये सोच के अच्छा नहीं लगता है कि जब आप एक रिक्रूटमेंट करवा रहे हो तो आप कम से कम अच्छे से उसको करवाओ। उनका कहना है कि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुई तो हमने वहाँ पे जो सीएमओ ऑफिस में डॉक्यूमेंट्स हमसे लिए गए तो वहाँ पे हमने कोर्स का सर्टिफिकेट दिया था, लेकिन उसके बावजूद क्यों हमें इसमें इंक्लूड नहीं करा गया। तो ये होता है कि जब एक भर्ती जो है वो पूरे प्रोसीजर के साथ, पूरी गाइडलाइन के साथ नहीं होती, फिर हर एक जो मतलब उसमें स्टेज रहती है वहाँ पे नई एजेंसी को इन्वॉल्व कर देते हैं कि एग्ज़ाम कोई और कंडक्ट करवा रहा है, उसके बावजूद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कोई और करवा रहे हैं, तब ये चीज़ें हमें देखने को मिलती है। फिर फर्स्ट लिस्ट आने के बाद सेकंड लिस्ट का सबको इंतज़ार था और जिनके पास कोर्स नहीं है उनकी सेपरेट लिस्ट हमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे धीरे धीरे चीज़ों को डिले कर रहा मतलब किया जा रहा है। उसके बावजूद आप जो है वो काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर अपडेट मांग रहे थे। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं बीच में जो खुद भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एनएचएम शिमला में अब कॉल उठाना ही उन्होंने बंद कर दिया हुआ है। वो कॉल ही नहीं उठाते हैं और जो इन्फॉर्मेशन का इकलौता सोर्स है वो फ़िलहाल के लिए वही है। Atal medical and research university का काम सिर्फ एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना था, रिजल्ट देना था, वो दे चुके हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सीएमओ ऑफिस में हुई। तो यहाँ पे अब जो मेन रोल बचता है वो एनएचएम का ही बचता है। जो रिज़ल्ट है मैंने आपको बताया था कि फाइनल रिज़ल्ट आपको उन्हीं की वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। उसके बाद बहुत सारे कैंडिडेट का ये भी सवाल रहता है कि staff nurse, female health worker और लैब टेक्नीशियन की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगी। तो जब तक सीएचओ की प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाती है तब तक ये आपको नहीं देखने को मिलेंगी, तभी ये स्टार्ट होगी जब सीएचओ की कंप्लीट होगी। और हो सकता है कि staff nurse, female health worker और लैब टेक्नीशियन की जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो एक साथ होगी, क्योंकि इनकी टोटल मिला के सीटें भी जो सीएचओ की सीटें उसकी हाफ भी नहीं होंगी। तो इस हिसाब से इनकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो एक साथ हो जाएगी। पर अभी इंतज़ार है सेकंड लिस्ट का और अब देखते हैं कि कब तक ये करते हैं, क्योंकि इन्होंने चीज़ों को धीरे धीरे बहुत डिले कर दिया, इतना होना नहीं चाहिए था। और वैसे ही इनके एग्ज़ाम पे, इनके रिज़ल्ट पे, इनके जो मार्क्स थे, मेरिट लिस्ट थी, इस सब पे सवाल उठते आ रहे हैं। तो उसके बावजूद इन्होंने फटाफट फर्स्ट लिस्ट तो दे दी, लेकिन अब उसके बाद इनको नेक्स्ट जो सेपरेट लिस्ट रहती है कोर्स की वो भी दे दे देनी चाहिए, क्योंकि उसके बाद जो है वो ब्रिज कोर्स भी करना होगा। जिनके पास अभी तक ब्रिज कोर्स नहीं है तो उनको स्पॉन्सर करेगा एनएचएम।
और इसके लिए आपको ऐसा है कि आपको जो जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट है वहीं पे आपको किसी हॉस्पिटल, जो मैंने प्रीवियस लिस्ट देखी थी उसमें कुछ इस तरह से ही सिस्टम था, उसके ऊपर भी हम कभी बात करेंगे अगर ये चीज़ें और डिले करते हैं। बाकी मैं तो ये चाहता हूँ कि चीज़ें फास्ट फास्ट हो जाएँ और जल्दी जल्दी आपका कोर्स हो जाए, आपको ज्वाइनिंग मिल जाए। जैसे ही ये भर्ती पूरी होगी तो फ्यूचर में जो नेक्स्ट भर्ती होगी सी एच ओ की या StaffNurse की या फीमेल हेल्थ वर्कर की अंडर एन एच एम, वो भी जल्दी देखने को मिलती है। अदरवाइज़ ऐसा होता है कि एक भर्ती अगर एक एक साल कंप्लीट नहीं होती है तो एक साल बाद जो दूसरी उस पोस्ट की भर्ती आनी होती है वो भी नहीं आ पाती है। और सी एच ओ की StaffNurse की अंडर एन एच एम और कितनी भर्ती आ सकती है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, तो उसके ऊपर भी आर टी आई लगाई गई है। टोटल कैडर क्या है सी एच ओ का, कितनी भर्ती प्रोसेस में है, कितनी वेकेंट बचती है, तो वो डिटेल भी जल्दी आ जाएगी, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। बाकी मुझे लगता है कि मैंने आपके सारे सवालों के यहाँ पे जवाब दे दिए हैं। इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो।